हाय एवरीवन, देखिए इस वीडियो में बहुत ही सुंदर सा एक लेस डिज़ाइन जिसके लिए आपको नाइन प्लस टू के मल्टीपल में फंदे कास्ट ऑन करने होंगे। तो यहाँ मेरे पास है टोटल बीस फंदे, जिसमें शुरुआत का एक फंदा और लास्ट का एक फंदा हमारा एज स्टिच है और रो वन हम सीधे साइड से बुनेंगे। इस रो में पहला फंदा उल्टा और अब हम यहाँ से अपना पैटर्न स्टार्ट करेंगे तो दो फंदे और हम उल्टे बुनेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। फिर हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब देखिए इस रो में पहले फंदे के बाद यही नौ फंदे को आपको रो वन के एंड तक रिपीट करना है, लास्ट के एक फंदे बचने तक। तो अगेन हम दो फंदे यहाँ पे उल्टे बुनेंगे। इसके बाद पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब देखिए लास्ट में हमारे पास तीन फंदे बचे हैं, यानी दो फंदे डिज़ाइन के और एक फंदा हमारा एज स्टिच, तो इन सभी को हम उल्टे ही बुन लेंगे। और ये रो हमारी कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए नेक्स्ट रो में, रॉन्ग साइड रो टू और इस रो में जो फंदे जैसे दिखाई दे वैसे ही बुनेंगे। तो पहला फंदा सीधा और अब हम यहाँ से अपना पैटर्न स्टार्ट करेंगे तो दो फंदे और हम सीधे बुनेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब हम फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे और देखिए इस रो में पहले फंदे के बाद यही नौ फंदे को हम अगेन रिपीट करेंगे तो हम यहाँ पे दो फंदे और सीधे बुनेंगे, यानी बीच में चार फंदे सीधे होंगे। उसके बाद पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब देखिए लास्ट में हमारे पास तीन फंदे बचे हैं तो इन सभी को हम सीधे बना लेंगे। तो ये रो भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम राइट साइड और थर्ड में आ गए हैं। पहला फंदा उल्टा बुनेंगे और यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा तो एक फंदा और उल्टा बुनेंगे। इसके बाद दो फंदे को हम सीधा बुनते हुए घटाएंगे। उसके बाद एक फंदा सीधा। अब यहाँ जाली डालने के लिए ऊन आगे लेके आएंगे और एक फंदा फिर हम सीधा बुनेंगे। ऊन आगे की तरफ, एक फंदा सीधा। और अब इस दो फंदे को हम पीछे की तरफ से सीधा बुनते हुए घटाएंगे। इसके बाद एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए इस रो में भी आपको पहले फंदे के बाद यही नौ फंदे को अगेन रिपीट करना है। तो यहाँ पे एक फंदा और उल्टा बुनेंगे। इसके बाद दो फंदे सीधा बुनते हुए घटाएंगे। एक फंदा सीधा और जाली डालने के लिए ऊन आगे लाएंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब यहाँ एक और जाली आएगा तो ऊन आगे लाके एक फंदा सीधा और इसके बाद नेक्स्ट दो फंदे को पीछे की तरफ से सीधा बुनते हुए घटाएंगे और जो लास्ट में दो फंदे बचे हैं इसे हम उल्टे ही बुन लेंगे। अब इसके बाद आ जाइए रॉन्ग साइड रो फोर में और इस रो में भी हम पहला फंदा सीधा बुनेंगे। और अब यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा तो एक फंदा और सीधा। इसके बाद नेक्स्ट सात फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। इसके बाद एक फंदा सीधा। अब देखिए इस रो में पहले फंदे के बाद यही नौ फंदे हम रिपीट करेंगे तो अगेन एक फंदा सीधा और अब सात फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। अब लास्ट में जो दो फंदे बचे हैं इसे हम सीधे बुनेंगे। तो इसी तरीके से रिपीट करते हुए आपको रॉन्ग साइड रो फोर को ही बुन करके कंप्लीट कर लेना है। अब हम राइट साइड रो फाइव में आ गए हैं। पहला फंदा तो उल्टा ही बुनेंगे। इसके बाद नेक्स्ट दो फंदे को सीधा बुनते हुए घटाएंगे।
और अब नेक्स्ट दो फंदे सीधे और यहाँ जाली डालने के लिए ऊन आगे लाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, ऊन फिर से आगे की तरफ और नेक्स्ट दो फंदे सीधे। और अब इस दो फंदे को पीछे की तरफ से सीधा बुनते हुए घटाएंगे। अब देखिए इस रो में भी आपको पहले फंदे के बाद यही नौ फंदे को रिपीट करना है, इस रो के एंड तक, लास्ट के एक फंदे बचने तक। तो फिर हम दो फंदे सीधा बुनते हुए घटाएंगे, इसके बाद दो फंदे सीधे और जाली डालने के लिए ऊन आगे लाएंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, ऊन फिर से आगे की तरफ, नेक्स्ट दो फंदे सीधे और अब इस दो फंदे को पीछे की तरफ से सीधा बुनते हुए घटाएंगे और जो लास्ट का फंदा इसे हम उल्टा बुनेंगे। तो अब आ जाइए रॉन्ग साइड रो सिक्स में और रो सिक्स में हम सभी फंदे को उल्टे बुनेंगे। तो अब इसी तरीके सभी फंदे को उल्टे बुनते हुए हम रो सिक्स को ही बुन करके कंप्लीट कर लेंगे। तो ये रो भी हमारी कंप्लीट हो गई। अब इसके बाद इसे कंटिन्यू बनाने के लिए आपको फिर से रो वन टू सिक्स को रिपीट करना होगा और शुरुआत में डिज़ाइन ज़्यादा पता नहीं चलता, लेकिन जैसे जैसे आप इसे रिपीट करेंगे तो ये जो डिज़ाइन है हमारा इस तरह से आगे के बनते जाएगा। और आप देख सकते हैं बनने के बाद ये बहुत ही सुंदर लगता है और बहुत ही यूनिक सा इफेक्ट भी देता है। तो आप इसे बच्चों के किसी भी project, ladies cardigan, jacket, shawl, scarf या और भी कई तरह के प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। और जब आप इसे एक बार बना लेते हैं तो इसे याद रखना ही बहुत आसान हो जाता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप कुछ नया डिज़ाइन खोज रहे हैं तो स्क्रीन पर ये जो वीडियोस आपको दिख रहे हैं इन्हें भी क्लिक करके आप देख सकते हैं, ये भी आपको बहुत पसंद आएंगे।